नश्कार दोस्तों विल्कम टेंब ट्राइनर मैं हो सौरप ठाकुर चलि स्टेट अब स्टार्ट करते हैं अचे क्लास आजका हमारा एजंडर है आज है 3rd of March 2020 आज तक का जब मैं वीडियो रेकॉर्ड कर रहा हूँ वहो की वेबसाइट में क्या है मैं आपको बतायता हूँ आज तक 60 से ज्यादा कंट्री इस अल्रेडी एफेक्टेट है अभी जब मैं वीडियो रेकॉर्ड कर रहा हूँ ता गाड़ फरबिड हो सकता है श किसा अचानक स्पाइक क्या किया है इस तरह कि हम लोग बहुत साइच चीज़ देखेंगे और सब कुछ समझेंगे कि विदाउट बॉर्डर्स यहां पर क्या है इसके पहले अगर आपने इसके पहले का क्योंकि यह मेरा को बतायता हूँ फिफ्थ वीडियो इसके पहले मैं और मेरे खाले हां पर हां यह कोरोना वाइरस यह हो गया तो अभी जो मैंने माक किया वही था और इसके लिए डाइमंड प्रिंसस एक और है जो मैंने कट आउट यहां पर नहीं लगा है इस तरह कि आपको सारे वीडियो मिल लेंगे तो आपको बिल्कुल ग्राजुली समझ सबसे पहले WHO को लेके आते हैं WHO stands for World Health Organization United Nations के पांच अलग अरगन होते हैं United Nations Secretariat, United Nations Security Council, United Nations General Assembly और United Nations International Court of Justice होगे चार और पांच वह होगे ECOSOC इसको बोलते हैं ECOSOC, United Nations Economic and Social Council उसके अंदर आते है WHO, पहला कुशन मनता है यहां पर, इसके established कब किया गया था? इसके इसको जरूर देखेगा, International Monetary Fund पे, टाइम आने पे, इसके बाद मैं, World Bank पे, UN पे, International Atomic Energy Agency मुझे यह कुछ बहुत जादे important लगते हैं उसको इसको हमें discussion कर लेंगे, ठीक है? हला कि इसको भी Second World War के बादे सभी लोग आया थे, 7th of April 1945 को, that's fine, यह तो ठीक है जो भी है HQ इसका कहाँ पे है, यह बहुत common question है, इसका HQ कहाँ पे है, IMF जैसे मैंने बता है, उसका कहाँ पे है, WBG कहाँ है, Bretter Woods Conference के है, इसका बहुत common question आते है exam में, right? Parent Organization यह मैंने आपको बता दिया, तो यह हो के WHO, बाकी इस वीडियो को pause करें, slide को और पढ़ लिजेगा, इसके अलाव इसके Director General साहब, अब तो इतने बार मैंने भी खुद बोल चुगा वीडियो में, और इतना यह News में हरो, sir, कुछ ना कुछ announcement कर रही रहे है, तो Tedro Adnan साहब जो है, यह है, इसके Director General, राइट, यह बाकी चीज़े मैंने पिछले वीडियो में बोला हुआ है, प्लीज एक बार वीडियो को pause करें, अब चाहें तो पढ़ लिजेगा, आज को जो एजेंडा है, वो यह सब नहीं है, Director साब के बारे में यह, आज को हमारे एजेंडा है, व आपको मैं तो बढ़ा करता हूँ, आपको जाब अच्छा समझ मैंगा, यह लीजे, तो अब आप नीचे देखिए सबसे यहाँ पर, मैं जो मार्क कर रहा हूँ, मार्कर के पास देखिए, क्या लिखा यहाँ पर, 3rd of March 2020, तो इसका मतलब, यह 3rd of March को मैंने cut-out लिया हुआ ह यहाँ पर आप देख सकते हैं, World Health Organization WHO की website से मैंने लिया है, आप जो काम की चीज़ है वो देखिए, I'm really sorry to say, unfortunately, यहाँ पर 90,000, it's a one heck of a number, 90,000 से उपर, तो 90,000 यह number cross कर रहा है, मैं इस टॉपिक को तब से पढ़ा रहा हूँ, जब number 10,000, 20,000, 30,000 तब से cross कर रहा है, और इस 90 हजार में से almost 3,000 लों के मृत्य हो चुकिए, 90,000 में से 3,000 लों के मृत्य हो, मतलब अगर आप एक मोटा मोट एस्टिमेट लगाए, 3,000 डिवाइड में 90,000, तो मतलब कितना है, almost 3.33% के आसपस आ जाएगा, almost, एक राफ एस्टिमेट, मतलब हर 100 में से तकरीबन 3 लों के मृ है कि मैं इस टॉपिक को नब बहुत वक्त से पढ़ा रहा हूँ, मैं तब से पढ़ा रहा हूँ, जब ही केसे 10,000, 20,000, 30,000, 30,000 से क्रोस करते हैं और मैं जब स्टार्ट किया था, तब पूरी दुनिया में ध्यानते सुने को जो बोल रहा हूँ, 90, in fact और इसके पहले से मैं सीखने को क्या मतलब टॉपिक है, वो समझ में चीजी है, इतनी बड़े, इतनी बड़े चीज इतना, मतलब अनफॉर्चुनेट चीज पर दुनिया में हो रही है, 90,000 लोग अनफॉर्चुनेटली एफेक्टेड है, इसमें से आप चाइना में देखेंगे, तो 80,000 लोग, तो 80,000 इसका मतलब 8 by 9, 1 by 9 तो 11.11 परसेंट, तो पूरी दुनिया का आज की टाइम पे 88 परसेंट केस, तो अके लिए चाइना से आ रहा है, ओके, इसके बाद Republic of Korea मतलब होता है, साउथ कोरिया, तो साउथ कोरिया, एसके, साउथ कोरिया, 48,000, 90,000, तो तक्रीबन तक्रीब आजानी हो, 2.5% इरान, इसलामिक रिपब्लिक ऑफ, ये इरान जो है, इसका तक्रीबन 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 2% स्लाइट लिखा, मतलब 2% है, ये टॉप के 4 कंट्रीज हो गया, और इसके अलावा जो मैं आपको फोड़ोग्राफ दिखा रहे, डामन प्रिंस जो जहाज है क्रूज, वहाँ पे 700, मतलब तक्रीबन तक्रीबन 1%, चलो एक पर आड करते हैं, इस 1% को जो लास्ट वाला मैं ने लिखा, ये तो खैर, पानी जहाज है, क्रूज है, डामन प्रूज है, तो ये रहा 88%, 88 प्लस 2, 90, this is 95, 97.5 और ये रहा 98.5, जो मैं कहना चाहता हूँ, वो स चाइना, साउथ कोरिया, इटली, एरान और डामन प्रेंसेस, डामन प्रेंसेस तो चलो पानी जहाज है, मतलब है क्रूज है, अगर उसको छोड़ भी दोगे न, तो भी आप देखो, 97.5% केसेस, ये टॉप की 4 कंट्रीज, जो इसको इंक्लूड करेंगे तो तक्रीबन 98.5 केसेस, इसका मतलब बाकी rest of the cases, जितना ही भी पूरी दुनिया के जो केसेस आ रहे है, वो तक्रीबन 1 से लेके 1.5% है, तो थोड़ा तो आपको पैनिक शान्त हुआ हुआ हुआ, और इसको मैं मैप में भी आपको समझा है तो, मैप में भी आप देख लो, तो ताकि the idea is, टोटल कितने cases है, 90,000, तो इसका 88% cases अकेले चाइना के है, ठीक है, इसके बाद यहाँ पे आएगा South Korea, ओके यह रहा दूसरा number case, 5% case यह रहा है, त्यान से देखिए हैं, मैप से समझे हैं, बहुत कुछ आता है, ठीक है, 5% cases के हो गए, इसके बाद यह रहा इटली, 2300, तकर और इसके बाद आता है, Islamic Republic, इरान, और यहाँ पे आपको 2% case मिलेंगे, और यहाँ जपान में, यहाँ पी Yokohama, जो cruise है, मैंने इसको ऐसा जहाज बना देता हूँ, यहाँ पे इस तरह से जहाज को quarantine करके रखा गया, वहाँ पे तकरीबन 1% case, समझ मैं आपको मैं देखके, कह सहाँ पे actually फैला हुआ है सब कुछ, तो आपको ने समझ लिया, कि 90,000 case में से, यह रहा 88,000 चाइना में, यह रहा आपका, South Korea में 2% होगे 90, यह होगे, sorry, यहाँ पे 2.5%, यह होगे 90.5%, इसके अलावा आप देखेंगे, तो इसके अलावा इडली में, तो इडली में आपको मि तो सही ही लगा होगा, तोड़ा मतलब आपको पैनिक शाहिद शान्त होगा, the idea was to, मतलब बताना आपको की cases कहा कहा पे फैले होगे, अब चलते जरह इसके आगे, लेकिन इसका मतलब बिलकुल यह नहीं की कोई case कम, मतलब पैनिक करने वाला काफी है, नमबर बहुत बढ़ा होता है, 90,000 is not a joke, बहुत बढ़ा नमबर तो 90,000, तोड़ा सा, और अगर आप देखना चाहिए, तो रुकिए, मैं आप हटता हूँ है, यह रहा, यह रहा Italy, यह मैं आप मैंने intentionally रखा है, यह WHO की website है, नीचे आप देख सकते हैं, वहीं से लिया होगे, अब आप आप देखे है, इटली के आसपास को देखे, इटली में तो यार, यह कहां से इतना इसकलेट कर गया है, यह 24 घंटे में, कहां 1600 के आसपास था, 1600 के आसपास था, यह कहां तो 2000 चला गया, मतलब अगर आप देखोगे, तो 400 डिवाइड बाइड बाइ, 1600, मतलब 1 by 4, that is 25% का इसकलेशन, य यह 24 घंटे में हो गया, यह कैसे इतना खतरना का इसकलेशन हो गया, तो यह देखने लाइग चीज़ है, तो यह हो गया इटली, अब दर इटली के लाब आप बाकी को देखो, आपको कहीं पर कुछ बहुत बढ़ा इतम, देखो, पॉर्चुगल 2, France 191, Iceland 1, यहां पर आपक इसके सभी में 111, तो यहां पर एकदम all of a sudden आप जेखे हैं, तो इटली में आपको बहुत बड़ा नमबर मिलेगा, यस, अभी कुछ बख पहले तक कि जैसे मैं आपको पिछले वीडियो में भी उस बात को बताया था, तीन जगें हैं जहां पर बहुत पैनिक जो हुआ है, जहां एकदम situation escalate कर गई है, South Korea में यहां पर situation बहुत escalate कर गई है, इसके अलावा इटली में situation बहुत escalate कर गई है, और इरान, इरान में situation बहुत escalate कर गई है, तो यह तीन जगों पर situation काफी escalate कर गई है, अभी जो latest announcement के WHO ने, तो WHO ने बोला, यह जो coronavirus है, COVID-19, coronavirus-19, यह coronavirus जो है पहला respiratory pathogen है, first respiratory pathogen है, जो की capable है, community transmission में, तो यह first respiratory pathogen है, जो community transmission में के लिए capable हुआ, और इसले इसका impact इतना जादा हो रहा है, एक और चीज़ बोले है, WHO ने, WHO ने बोला, अब यहां से दुनिया एंटर कर लिए, एक uncharted territory में, मतलब, unclear territory में दुनिया एंटर कर लिए, यह है, तो मैं आपको समझा दिया है, कि दुनिया में टोटल 90,000 cases हैं, और इस 90,000 case में से 3,000 case के, मतलब 1000, इतनी हो भी तक, unfortunately, very solid हो से लिए, इतनी मृत्य हो चुके है, मतलब, तकरीबन 3% लोग चुके है, 3.13, right, तो, 1 by 30, तो, हर 100 में से 3, यहर 30 में से एक रेक्ति उसके मृत हो गई है, right, तो, यह आप समझ चुके हैं, इसके बाद, US में कितनी बुरी तरह से भी case अचानक, escalate किया, US में, US आप देख सकते हैं, आप 88, हलाकि यह तीन तारीक ही है, WHO की website है, यहाँ पर 1 लिखा है, लेकिन US ने अपनी second fertility बता दिया, कि हा, वहाँ पर second एक इंसान, इस क्या बता है, South Korea का तो मैंने आपको बता आई, औरके मुझे पीसे जाने दीजिए, यहाँ मैं आप देखे, आप उजास हो रही है, South Korea का तो मैंने आपको बताई दिया, कि South Korea में जो नंबर इतने बुरी तरह से है, इसकलेट किया, तो South Korea का मैंने आपको बता दिया, यह देखे, almost 5000 हो चुका है, और अच्छा से देखना चाहिए, तो आप यह देखे, यह रहाँ चाहिना, यह सारे dots देख रहे है, red dots, कि यहीं पर आपको याद होगा तो हुबई प्रोविंस है, इसी तरह है न, हुबई प्रोविंस, और रुबई में फिर शहरात है, वहान, जहां से सब चीजों की शुरुवात होगी है, और यह रहा, Republic of Korea, मतलब इसको बोलता है, South Korea, right, इसकी बाद फिर हम लोगों देखा, इरान, इरान में आपको याद होगा, अगर पिछले वीडियो में, तो जो बच्छे पिछले वीडियो में एक दम, categorically बोला था, कि एरान में, I'm really sorry to say, 100% case बढ़ेंगे, very sorry to say, but यह सचाई थी, और आपने देखा हो कि एरान केस कितनी 30 एसकलेट कर रहा है, तीसरी चीज, इटली, तो इटली में भी अगर आप देखेंगे, तो मैं आप दिखाता हूँ किया, इटली में भी आप देखेंगे, तो इटली में तो यहार कहा इसके northern हिस्से में, यहां पे, Milan जहां पे, यहां पे नॉर्दन हिस्से में, यहां पे case था, यह था इसलिए hot spot गी, चाहनक इतनी तहीं से 2000 cross कर गया, इटली तो हमारे देखते हैं, देखते ही cross कर गया, तो अगर मैं यह बोलू कि यह तीन जगें जो है, कौन कौन सी तीन जगें, South Korea, South Korea के अलावा इटली, ठीक है, और इटली के अलावा इरान, अगर मैं आपको यह बोलू कि यह एक language बोल रहा हूं, कि यह लोग कर रहे हैं, तो यह word बिलकुल गलत नहीं होगा, बिलकुल एकदम यार, इतनी तेही से बढ़ रहे हैं, कि क्या ही बोला जाए, भारत में तीन केसे आये थे, हमारे हाँ पे तीन केसे आये थे, फॉर्चुनेटली तीन लोगों को ठीक कर दिया गया था, अभी फ्रेश दो केसे आये हैं, और कुछ केसे नियूज में पॉप अप कर रहे हैं, वो फाज केसे नियूज में तीन जो पहले जो ठीक हो चुकि लडके वह हैं, और अभी जो दो केसे हैं, वो डेली और बैंगलोर के जो आईटी में काम करना हैं, उनके केसे हैं, राइट, आप बुलेंगे, सर अब और क्या होगे हैं, सर अलरीडी अप चार इसमें बना चुके ह यह लिए बता हूँ मैं भी नहीं चाहता हूँ कि ठीक हो यार पुरी दुनिया में लोग इतना परिशान हो गया है घबराग इतना पैनिक हो रहा है राइट देखिए इरान में अच्छा आपको ध्यान है मैंने आपको नंबर निकाल के बताया था कि दुनिया में 90,000 डेथ मे अब आप देखे इरान में आपकेस देखे इरान में तकरीबन पंदरासों है फिटी सिक्स लोग के अल्रडी मृत्य हो चुकिया अप जिस्ट आपको समझाने के लिए क्रांड फिडर में 70 करके आपको बता रहो 70 आप दिये रहे हैं पंदरासों मैं से राइट जिस्ट आप कोई गुरु दुनिया में डेथ टोल का परसेंटेज चल रहा है जो कि सवा तीन सो परसेंट के आसपर से उससे जादा है और यह नंबर आउटसाइड चाइना डेथ टोल्स का वो है इरान में और यह मैंने पिछले वीडियो में आपसे बोला था कि इरान में में बोलता हूँ अगर बहुत जल्दे कुछ रेमेडियल सलुशन नहीं लिया गया तो इरान से यह चीज़ बहुत तेई से मिडल इस्ट में फैलेगी और इस यह इतनी तेज संक्रामक होगा कि I don't know क्या होगस का impact वो देखना होगा इसके अलावा तीन और देश हैं जिन्ह कर दिया कि हमारे यहां पर एक केस आ गया जॉर्डन ने बोल दिया तुनिजिया ने बोल दिया अच्छा मैं आप देखे और एक एक स्वाल है यह इंप्रेंट चीज है सही सवाल है सेकेंड और मार्च को कन्फर्म किया है और इसलिए वह की वेब साइट में आज तीन तारी को यह चीज अपडेट हो चुकी है ना सिर्फ यह एक मैप और देख लीजिए और वो मैप है सबसे पहले यॉरप का देखे चेक रेपब्लिक इन्होंने अपना केस कंफर्म कर दिया चेक रेपब्लिक ने कंफर्म किया कि हमारे यहां पे केस आया और यह बढ़ते बढ़ते आते हैं यह नोर्थ इंस और तो यह आपको डॉमिनिकन रेपब्लिक तो मैंने किस-किस का नाम बता आपको डॉमिनिकन रेपब्लिक का नाम बता है मैंने आपको इसके लावा स्कॉट्लेंड चेक रेपब्लिक तो तीनों ने कंफर्म कर दिया अपने एक एक केस को मुसलिम सबसे मज़िए मिजुट इडिनानुन अ 0ेशान ने भी कंफर्म कर दिया अपने केस को तो अभी कितने सारी गैंट्रिस का न अम अबता दे जिन्होंने उन अभी कंफर्म कर दिया मैंने आपको शुरू किया uh ंडुनेशा के तैं और के अलावा मैंने आपको क्या बताये सब गवंद पेसे Alea को चेकर क corpo किन या क्या है और तो marvelous की तोải आप समझ चुक्यों, 90,000 total cases है, almost 88% cases, मैंने आपको एक बात बोला कि जब मैंने पढ़ाना शुरू किया था, तो मिरे आखों के सामने 98 से लेके 99% cases चाहिना के थे, और ये 88% हो गए, दोनों चीज़े हुई है एक साथ, मतलब पहली चीज़, चाहिना में नंबर गिरा है, इसम साथ कोरिया, इसके लाग मैंने आपको बुला इटली और इरान, इसमें बहुत significant, बहुत significant proliferation है, बहुत significant increment आए, आज की तारीख में, आज की तारीख में, आज की तारीख में, आल्मोस्ट 62 कंट्रीज, या मैं वीडियो रेकॉर्ड कर रहा हूं, 62 कंट्रीज या उससे ज़ और यह आपको मैं बार बर इसलिए दिखा रहा हूं, 24 गंटे में, 24 आर्स में, बिलीव दिस, मेरे देखते-देखते, मैं तो WHO की website दिन बार देख रहा हूं, कि क्या नंबर आ रहा है, आप लोगों से discuss करना तो है, लेकिन फिर भी या रही, आइडिया भी रहना, तो 1600, आल let's keep it simple, 2000 हो गया, आप percentage change नहीं काना जानते हो, कि final value minus initial value, 2000 minus 16, कितना हो गया, 400, 400 divided by 1600, right, कितना हो गया, 25%, 24 गंटे, 25% का increment आया, can you believe this, this is unbelievable, यार, और ये को और चीज़ आपको ये भी बतायता हूं, 24 गंटे में, इतली में, कहां तो एक समय पे 18 डेथ हुई थी, ये बढ़के all of a sudden 52 पहुँच गई, तीन गुना हो गया, आप देखो, 18, 36, 54, तो ये भी बहुत तेज़ी से एसकलेट हो रहा है, इश्यू, right, मैं आपको ये चीज़ बताना चाहता था, कि काफी तेज़ एसकलेशन आया है, right, ये आपको क्या लगता है, ये मैंने आपको किसीज के बार करना बता रहा हूं, तो ये आपको, इस दर अब मैंना आपको बता दिया, चाइना में हासीस ये भी हुए है, ये भी मैं आपको बता रहता हूं कि चाइना है, 22nd of January के बाद, 22nd of January के बाद, अब जाकी ये देखा गया है, कि जो पर डदेर बेसिस पे नए इंफेक्टेट के कि पहले तो जब मैंने पढ़ाना शुरू किया था कुरूना में इतने बार और डिसक्स कर चुका हूं तो कहा तो सारे के सारे इवेंट्स का सारे के सारे एंफॉर्ट इंसिदेंस का तो बिल्कु सही बात है चाइना में नंबर ऑफ केसे कम हुए है अड़ सेम टाइम दुनिया के बाकिसों में केस बढ़े है और यही चीज़ चाइना है कि जो प्रिमियर है ली क्विंग क्वें जो भी इनको पढ़ते होंगे आप पढ़ लिजेगा तो ली क्विंग जो है इन हाँ से में तो यहुऑ बोला कि हुबाई प्रुविंस में और वान शेहर में जो डेली बिसे में दूंबर निकल के आ रहे ते वहने कम ही आ पैइठ आई और इसलिए आपको ध्यान हें कि चाइना ने क्या किए है था? चाहिना ने अडिये। एपको ध्यां होगा तो थे तो इस तार से एक दो करते करते 16 बनाया थे और जैसे इसमें से काफी लोग को ठीक करके जब इनको घर बेज दिया मैंने एक वाइड बुला भी टेंक टेंपरेडी मेक्शिफ्ट हॉस्पिटल्स मेक्शिफ्ट एक कोई अगर जी आरी वकर के एक्शाम दे रहा हुआ तो उस कैसे फीज लगते हैने लोग भी लगते जैसे जड़रत नहीं हैं तो डिस्पोजब कर रहे न्कोब कर तो कि Are इस तरह आ यह तो यहां पे आपको region अच्छली से मज़टा तो यह रहा ओमान यह होगे मैप नोगी घ्रयावट ऑफ ओमान यहां फारस की कज़ एकाड़ी मैंने यह इरान इरान मेंकी मुझा रटी में किश आई लेंड कैक्ष किश आईलेंड तो यहाँ पर भारत के तकरीकल छार सू मचवार रहे हैं ठीक है तो इन चार सू मचवारे क्या किया । वहारपे क्लुंपस्वार। ठाउ तब भारती ओर्ओं कि चार्सो मचवार है इन मचवारों ने तक बार आपको और देखना देख लिए देखिया यह दर छोटा सा ठीक है तो यह कि शाहिलेंड में भारत के तकरीब इन इंडियन मचवारों को प्लीज यहां से एर लिफ्ट कर लिजे हमारे पास भोजन की सप्लाई जो है वो भी खतम हो रही है यह देखिए यह बगाएदा वीडियो आप चाहें तो जाके आपके ट्विटर आपको ट्वीट दिखेगा यह दमू गदाम तो यह दमू गदाम करके इन विक्ति जोन ने ट्वीट किया था तो आपको यहां पर देखेगा तो इन्होंने बोला कि सर हमारे पास जो भोजन वह भी खतम हो रहा है इसके लापास हमारे पास वह मास्क और कुछ भी नहीं है और जिस रेट से इरान में एसकलेट हो रहा दिखाया था मैंने आपको जो रेट से इसकलेट और उसमें भी एसकलेशन अभी तो फाइफ परसेंट तो अन्फॉर्शनेटी डेट अभी डेट टोल्स का परसेंटेज राइट तो इसमें अभी सब्रेंडियम जैजंगर सामने बोला कि हमारी बात हो रही है इरान की सरकार से देखते हैं आपको जित अब यह काउंट अभी बढ़ा है काफी समय तक के 3 था और 3 के 3 लोगों को ठीक कर दिया गया था तो कॉंट कुछ नहीं था अल्मोस्ट लेकिन ऑफिशल डेटा के हिसाब से 3 प्लस 2 पांच अभी दो और लड़के हैं एक लड़का जो है वो है आपके डेली से जहां पता च पूचेंगे तो मैं जवाब होगा यस डेफिनेटली डेवली अच्छों जो है अब करोना के लिए अभी थोड़ा सा परिशान तो हुआ है क्योंकि देखिए आप यह दोनों नंबर या कोई छोटे नंबर नहीं है आप मुझे बोलेंगे सर सार्स के टाइम पर अरे कहां य है और यहीए और ने क्या बोला ने जो कि पहला रिस्पाराटीप जहाएन जो कमूनीटी ट्रानस्विशन कर अकर रहा है इसके अलाव ने बोला कि यह अब तो अन्चार्टर्व मतलब उर्चन जिसके बारे में कुछ आडिया निया उस तरह के टरिकरीन के साब तेडरो साब क्या बोला नेवर बिफोर सीन और रेस्परेटरी पैथोजन के पिपट्रो पर टैन्समिशन की पूरी कम्मिनिटी में ट्रावल कर जाए अशना तो कभी देखा नहीं गए था तो यह बहुत डेंजर सिंबल्स है यह बहुत डेंजर साइन्स है आपको मैं ए अभी जो केस आ रहे है माल लीजिए चाइना में समझाने के लिए माल लीजिए चाइना में आ रहा है एक केस तो बाकी पूरी दुनिया में जो भी चाइना में केस आ रहा है उसका 9 times, मतलब 9 cases आ रहे हैं, मतलब China के मुकाबले पुरी दुनिया में 9 times ज्यादा cases आ रहे हैं, this is one heck of a number, यह बहुत बड़ा number है, तो Tedros साब ने बोला है कि अभी भी हम इसको push कर सकते हैं, परिशान होने की जुरत नहीं है, हम इसको अभी भी push कर सकते हैं, Tedros साब ने एक बात और बोला, काफी चीज़ें बोला उन्होंने भी press conference में, उसमें से एक और चीज़ बोला, हम push तो कर सकते हैं, उन्होंने बोला कोई one way traffic ऐसा नहीं है, अगर पहले सरकारों ने और अच्छे से ध्यान दिया होता, तो शायद इतना यहां तक के नौबत नहीं आई होती, और जाद अगर effectively decision making होता, तो शायद यहां तक के नहीं होता, इसके अलावा लेकिन अब हमारे पास और कोई choice नहीं है, तो अब जो भी करना है, वो समझदारी से करना है, और हम लोग इसको अभी भी contain कर सकते हैं, containment हम लोग अभी भी कर सकते हैं, हर एक country के अपनी situation है, हर एक country के अपनी own situation है, तो यह ऐसा मत सोचेगा, one size fits all वाला, एक solution सभी को लिए fit कर जाएगा, लेकिन हर country को मैं यह जरूर बोलूँगा, cooperate कीजिए, क्योंकि अभी भी यह virus जो pandemic नहीं है, इसको अभी भी contain किया जता है, सीमित किया जता है, basically जो बोलना चाहरे हैं, वो यह हैं, कि जो infected लोग हैं, उनके traveling से ही तो फरक पड़ रहा है, अगर हम वो चीज़ को quarantine कर दे, confine कर दे, तो शायद containment अभी भी possible है, हाँ, हलाकि इस बात से नजर अदाज नहीं किया था, कि टेडरो साहब ने एक बात जरूर बोला कि स्विकार किया, कि तकरीबन 62 देश जो हैं, भगवान ना करे बढ़े, लेकिन मैं आपको एक बात बोलता हूँ, यह नमबर बढ़ेगा भी और, ठीक है, मैं God forbid ऐसा ना बढ़े, लेकिन मैं आपको यह जरूर बता है तो, जब मैं next video लेक्वान आँगा, तो शायद यह नमबर और बढ़ चुका हो, लेकिन कुछ अच्छे नियुज़ मैं आपको दे दूँगा, इसा अब गभ रहा है यह गमत, तो 62 देश जो ऐसे हैं, जो affected है, तो 62 देशों में टूटल मिला कि 90,000 केस है, लेकिन अगर आपने ध्यान देऊगा, जो मैंने calculation करके आपको दिखाया था, चार कंटरीज, चाइना, साउथ कोरिया, इटली, इरान, यह चार हो गए, और इसके लाब अगर आप डायमेंड प्रिंसेस को भी लेंगे, तो पांच, इन सभी को मिलाएंगे, तो तकरीबन 98.5% केस होते हैं, तो जब आप 4 कंटरीज, तो 62-4 करेंगे, तो 58 कंटरीज, जब आप बोलते हैं, तो इतना भी पैनिक मत कीजए, यह वो 1.5% केस ही है, पहली चीज, दूसरी चीज, 38 कंटरीज, टोटल मैंने कितना बोला, 62 कंटरीज, इसमें से 38-40 कंटरीज, चलो calculation के असानी के लिए, मैं 40 लिख देता हूँ, और इस 62 को मैंने लिख दे 60, मतलब two-third countries ऐसे हैं, जहाँ पे जो number है, वो या तो 10 है, या तो 10 से कम है, पहले चीज आपको थोड़ा तो सुकुन मिला होगा, दूसरी चीज, तो ये number तो सुनके भाई, किसी को भी तो जुकुन मिलेगा, दूसरी चीज ये है, इन जो 62 countries में से, टेटरो साहब ने बोला, वोई स्वारी या, 62, मैंने 68 लिख दिया था, 62 countries में से 8 countries ऐसे हैं, 62 countries में से 8, 8 countries, मतलब, चलो कम से कम 10%, 12% number तो हुआ, चलो कुछ नहीं से तो कुछ नहीं, इन में पिछले दो हफ़ते में, कुछ भी increment नहीं देखा गया, तो almost constant देखा गया, which is another good news, तकरीबन दो हफ़ते से, दो हफ़ते हैं, उससे ज़्यादा से increment नहीं देखा गया, तो चले मित्ती देखा आपको खराब news सुना था, कुछ तो कम से कम अच्छी news भी आपको मैंने बता दिया, टेडरोस साब ने बुला, कि अभी हम इसको contain कर सकते हैं, तो क्या इसको pandemic बोले होंगी हैं, नहीं, अभी भी टेडरोस साब ने सीज को pandemic गोशित नहीं किया, राइट, क्लियर हैं था कि सभी को मेरे ख्याल से यहां था, आपको समझ जा गया हो, हाला कि इन्होंने एक बात एकदम क्लियर कर दिया, कि जो तीन देश हैं और जिनका नाम मैंने बोला था आपको South Korea, Italy और Iran, ये लोग definitely concerned क्या point है, they are of the highest concern, अचा वाई देवे इन्होंने एक और country बोला जपान, ये छोड़ गया था बताना, जपान को भी इन्होंने बोला, जपान को भी include करेंगे, तक्रीबन सारे के सारे major countries आजेंगे, जहां भी इतना seizure फैला हुआ, तो इन्होंने बोला कि ये major concerns है, एक बात आपको थोड़ से मैं बोल दता हूँ, इरान के WHO के एक जो officer है, staff member है, उनको भी unfortunately positive पाया गया है, देखते हूँ, उसका development क्या होता है, जो भी होता है, आपको बताता हूँ, US and coronavirus 19, COVID-19, unfortunately, US में अचानक कहा तो कोई disease थी नहीं, escalate करते करते है, नमबर 80 हो चुका है, अगर आप लोगों ने देखा हो तो diamond princess के बागते मैं आपको बताया था, 14 लोग वहाँ पर migrate करके गया, 57 था नमबर 57 में से 40 लोग तो वो थे जो ठोरों diamond princess से गया होए तो महाँ पर लेकिन अब जाके नमबर 88 हो चुका है, और अभी जब मैं वीडियो बना रहा तो कल की रोज, दो लोग हैं US के जो unfortunately दुनिया में नहीं रहे, मैंने पिछले वीडियो में, इनके बारे में बताई है, इन सहाब का नाम आपको बताया था और अखर आप नहीं भी देखें तो भी कोई दिखती है, अभी United States में जो Corona का केस है, वो ये deal करने है, ये जो सार है, इनकी फोट है यापई दिया हुआ, मुझे आप comment box में दाईगा, इनका नाम क्या है, Trump साब का नाम क्या है, इन सहाब क्या है, आप मुझे बताना ध्यान रखेंगा, तो अभी United States की officials ने ये बोलाए कि, कि अभी हम यह देख रहे हैं कि जो भी लोग इंफेक्टिट पाए गया है उनका टच पॉइंट्स क्या क्या रहा है टच पॉइंट्स मतलब वो लोग कितने लोगों से इंट्रैक्ट की हैं कि इतना आसान काम नहीं भाई एकदम यह सू के घास में वह क्या बुलता है तो अभ जब हम लोग ट्राइब कर रहे हैं कि इन्फेक्टिट लोग देखने जारे हैं लोग किन से किन से कॉंटक्ट किया है विल सी जैसे मैं आपको बता है आज की तारीक में युनाइट सेट्स में 88 केसे हैं दो फैटलिटी हो चुकिए मतलब दूनों के उन्फ प्रॉब्लम से इस पर गुजर रहे थे और एक और विक्ति जो थे यह बुजरू एक तो जिसे मैं आपको बता है 70 एर्स के थे इनकी बार में ड़त हुई है और एक वेक्ति जी तो 50 फाइफ-0 50 एस के थे जब दोनों के दोनों का जब जिनोम टेस्टिंग किया गया तो बहुत सारी चीज से पाइगे पहले चीज़ यह उनाइटेट स्टेट्स है जिसे मैंने आपको समझना आई कि गूगल मैप से निकाला है और यह वाला हिस्सा जिसका वाशिंग्टन थोड़ों पास करते है यह यह हो गया वाशिंटन राइट तो वाशिंटन तो जब इन दोनों लोगों की ज जानना इससे गुजर रहे थे पॉज्टूटिव पायों यस क्या दोनों कहीं कोई relation था कि एक दूसरे को जानते पर चानते थे यह नहीं कहीं से एक दूसरे को नहीं जानते थे यार कहीं से नहीं तो डैथ हास्पास भीए है नहीं डैथ भी बहूत अलब बहुत गयाब था और दुनों unfortunately दुनों के हाँ डेध भी सेम हॉस्पिटल में ही तो इसका मतलब यह हुआ कि यार कहीं न कहीं से यह spread कर रहा था community में काफी लंबे समय से spread कर रहा था इसलिए आप देखेंगे न कि काफी सारे जो बुद्धी जी में United States Home का कहना यह है कि अगर कहीं ऐसो दो नहीं है कि यह बहुत समय से जो पहले शक्स की death हुई है उसके पहले से community में already यह एसंटोटिक है एसंटोटिक का मतलब जोरूरी नहीं है कि अपने symptoms को यह दिखाए शुरू के चौद दिन हो सकता है कि दिखाए ना symptom को एसंटोटिक है तो अगर ऐसा है तो अगर तो इन्होंने कहा है कि अगर mid of January से यह virus रहा हो यूज की society में तो number का कोई अता पता नहीं है हो सकता है number of incidents आगे चल कि 15 हो 150 हो 1500 हो who knows nobody knows this on an average we can expect 300 से 500 तक की US में cases जा सकते हैं आपके सामने मैंने आप एक hospital के photograph रखी है यह है evergreen health तो अभी जो second second number के शक्स है उनकी जो मृत्ति हुए unfortunately वो यहीं पे the evergreen health hospital जो Kirkland में Seattle में देखिए आप देख सकते हैं 1st of March को यह 2nd death हुआ था जो एक और वेखती थी उनकी भी death यहीं पर हुआ था evergreen health में Washington के थे दोनों यह तो first corona से death हुआ था था तो यूए यूएस ने डिवल एचो को बताया था कि हमारे यहां पर coronavirus से first death हो चुकिए जैसे कि मैं आपको बताएं कि दोनों के दोनों शक्स जो थे यूएस के दोने दूसरे के contact में नहीं थे most probably और दोने दूसरे को जानते भी नहीं थे नो लॉंगर भी expected to be contagious तो इसका मतलब यह हुआ जो चीज जिस चीज से WHO डर रहा है कही नहीं कहीं ऐसा हो नहीं कम्यूनिटी में फैल रहा है तो यह genetic finding भी सिदर की बाते बोल रहा है तो यह genetic finding है genetic finding में भी यही इसी चीज का अंदाजा लगा जा रहा है कि probably ऐसा है कि शायर देखिए कि the virus has been spreading through other people in the community for close to six weeks और अगर ऐसा है तो फिर अगर यह 6 weeks के आसपास से चल रहा था तो United States के एक डॉक्टर साहब है Mr. Mike, यह रहा Mr. Mike, familiar इन्होंने बोला अगर ऐसा है कि mid of January से spread हो रहा था और इसके spreading को में नहीं कर पाया था so God forbid पता नहीं कितने touch points होंगे और कितने लोग को पता ही नहीं होगा कि वो infected है क्योंकि मैंने बोला asymptotic है अरे बाई symptom निकलने में भी तो एक से चहुदर दिन का time लग सकता है तो किसी इनसान को पता नहीं है लेकिन याद रखेगा coronavirus यह को यह coronavirus जो है asymptotic है that's fine जो उसके touch points है उस दौरान होसता सामने वाल एक्टी को पता नहीं हो लेकिन अगर वो किसी और से मिल रहा है और उस वक पे propagation हो रहा है तो बिल्कुल propagation हो सकता है इसलिए इन्होंने बोला कि कोई कुछ नहीं कह सकते है हो सकता है 1500 से लेके 1500 लोग infected हो अगर जिमिट जैनवरी से फैल रहा है तो तो most likely इन्होंने कहा कि number expect कर सकते है यूएस से 300 से लेके 500 अभी यूएस का number 88 देखते हैं God forbid भैवान कर ऐसा ना हो बड़ ऐसा इन्होंने कहा है कहां पर ऐसा हुआ है कि वापिस resurface करके आ गया है देखिए मैं आपको किया बोला कि total number of cases 90,000 आजके हिसाब से और 90,000 में से 3,000 लोग नहीं रहे इंडिया में total cases आपने देख तो इंडिया के neighborhood में इतने सारे cases आपको देखने को मिलेंगे उसके बावजूद इंडिया में एक भी case नहीं है वह इंडिया से इतने populous country में काफी अच्छी बात है तो हमारा neighborhood इस्पेशली जब में कहा रहा तो मेरा कहने का मतलब world's most populous country चाइना की तरफ मेरा इशारा है ज है अच्छी बाद के अच्छी बात है काफी अच्छी बात है आप G사 2 इंडर आयोगा की बापने टीनों तीनों की तिनों शक्स थे ने को वह हो HAM किरेंट कई को मदाब ज्याद आपका बाहर जाने की जु follows अधर के बार बात किया है मैं कि आ आउट आई वहार को एक बहुत फ़हला था फिर करला की गौवर्मेंट के लिए बहुत काभिले तारीफ काम किया था और जब नेक्स्ट इयर निपाव वाइरस का एक भी केस नहीं आया था तो इस चीज़ को करला को केरला को करला को सीज़ का अंदाज है कि इस तरह की प्रोब्लम से डील कैसे करना है तो सबसे पहले सीज को ने स्टेट केलमेटी गोशित किया केलागन गौवर्मेंट ने कि उन्होंने अपनो वही निपा वाइरस का एक्सपिरेंस यूज किया और सबसे पहले सीडिवेशन को टैकल करने के लिए तो इमेड़ेटी डेकलेर कि भाई यह स्टेट अमर्जेंसी है है बेए जो ग्रूपढ इंड़िवीजा जह हां से लाई गया यह दो को औरनेटाईन करकेर था वीकज तक और उसके बार उनको करद दिया गया और वहिंसको और रोग। इंडिया एंड कोरोना वाइरस 19 जिसे मैं आपको बता है अभी जो दो नए केस निकल के आए एक केस डेली का है और दूसरा केस है तरंगना का और टूटल केस हो गए पांच फाइन यह देख लेते हैं कि कैसे कैसे क्या क्या हुआ तो जो डेली वाला केस है डेली वाले जो शक जब हैं तो इनको पाए गया कि हैं पॉसटिव है जो सेकंड परसन ने इन पर सबदद आज और दुबै और दुबै की बाद इनका जो रेपोर्ट है अभी भेजा गया दुबबै गया कि इसकी बाद इनका रेपोर्ट बहजा गया पूने में National Institute of Virology तो यहां से confirm हुआ इसके अलावा कर आपने NIV का नाम आप डेली बेसिस पर सुन रहे होगे कहां पर सुना आपने एक इडालियन टॉरेस्ट है और यह भी आपको विदाया तो इनकी वाइफ को भी पॉजिटिव पा लिया गया है लेकिन जो यह टॉरेस्ट है इनका पहली बार ट्राक किया गया था एरपोर्ट में तो नेगेटिव आया गया था फिर इंकी तविद बा ऐब देख सकते हैं अब॥ देश के हैं ने पैसेच अहूंअग सारव साट गौर ओंग ऌसारओ जपान सार्थ साउद को्या सारह सारा है नेपाल सार्व थाइलन ऑपकुल मिला और इन अब ऑठ आ रहे हैं तो यह उत्ली और इरान से भी आ रहे हैं तो यह शक्स जो है इन्सर का नाम में आप जानते होंगे तो मुझे बहुत चला कि यह हेल्थ मिनिस्टर ने नाम बता सकते हैं बिलकुल अभी काफे नाम सुना होगा अपने डेली एक्षन के टाइम पर भी हर्श्वर्दन साहब तो हर्श्वर्दन साहब ने बात कहा कि आज अभी तक पांच लाक से जाधा पैसेंजर्स जो है उनको स्क्रीन किया जा चुका है एरपोर्ट में और ना सिर्फ यह साड़े बारा जार के आसपास पैसेंजर्स जो है उनको सीपोर्ट में स्क्रीन किया जा चुका है तो हम लोग बिलकुल स्ट्रिक्ट है उसमें हम बिलकुल वियर न लोगा नज़र रखा हुआ है प्रेस ट्रस्ट ऑफ इंडिया ने बात बोला कि 37 लोग ऐसे जिनके उपर डाउट है जो हॉस्पिटलाइज थे तो कुरोना वाइस के सिम्टम के लिए तो अभी उनके उपर भी नज़र रखा गया निगरानी रखी गया है ठीक है इसके अलाव तो ये साज जो ये जो बालक है ये नौकिरी करते बैंगलोर में इंदी का कीस पोजेटिफ पाया गया है और जैसे ही तWA फोजेटिफ पाये गया to tried kep वेलंगाना के लंगाना के हैसे लिट ने किया के असी लोग है याद कीजे मैं आपको सेम इस तरह की चीज यूएस की केस में भी कहा था यूएस भी करने कोशिश कर रहा है कि टेच पॉइंट कितने लोगों से इन लोगों इंक्याइक लेकिन महरण को दिफिकलि DRCd असान भी आपको इन्स भी कॉन्ट कोस भी कॉन्टच में हैं असले भी कुछ Michel निज gli एक वर्ड लिख देखी बैंगलोर में काम करना हो आईटी का लगा तो मैंने लिख देखी ताकि आपको जब नोट्स में मिलेगा तो आपको सामने आ रहेगा तो यह बेसिकली रखा है दुबाई से बैंगलोरा है 17 तारीक को और उसके बाद फिर वापस रिटर्न किया था 20 त पर कर दिया गया जब वहां जाके इसना दिखाया तो यह देखा कि यार फिवर कम होने का नाम नहीं ले रहा है जो आजीब सी हालत लग लिए तो देखा गया फिर यह कोरोना के लिए पॉसिटिव था राइट मैंने टेखी उसी 24 साल के लड़के के लिए लिए और जिसमें इस बस में यह गया था इसमें 27 पैसेंजर थे गॉर्मेंट जो इन 27 के 27 पैसेंजर से बात कर लिए तो ऐसा है रेट इस कोरोना के पॉसिटिव होने के कारण आप तेलंगाना के बाजो में जाहिए करनाटका तो करनाटका ने अपने बॉर्डर के तीनों जो तेलंगाना से गोशिद का दिया है तो क्राइसिस के पहले ही क्राइसिस की तयारी इस तरह से करते हैं विच इस गुड़ एक्शुलिए मेरा को पहले है यह सब काफी अच्छा है पॉइंट तो करनाटका के हेल्थ एंड फैमिली वेलफेर डेपार्टमेंट ने बोला कि भाई हम लोग नह है पारणिश तरह दिया गया हैं चारो के शारो डिस् planets कर दिया गया है ना सिर्फ देस में कॉल्देस के एक पॉरम निकाला है और फोरम स्कूल में कॉलेज न डिस्ट्रिबूट करवाया है और वहाँ पे उनको बोला है कि जो भी आपके स्कूल में जो भी आपके कॉलेज में बच्चे हैं लड़के लड़के हैं फैकल्टी जिनको कोई प्रॉब्लम हो रही सर्थी खासे जो काम नाग बेने यह सब की ज प्रॉब्लम होना चाहिए यह बहुत भवान के गृप है कि हमारे देश में से जिर अवी तक जब मैं वीडियो बना तो पांच वैसा कुछ मैसेश पॉप-प कर रहे थे थोड़े खेसा और बढ़े है पहले आपना तीन सबसे बढ़े बेसिक तीन बिग प्रॉब्लम समझ लिजे तो आपको समझने में काफी आसानी होगे पहला प्रॉब्लम यह है यह जो एरपोड में चेकिंग होती है न यह तेमपरेचर किसका जाधा है यह पहले मैं पूत करता हूं यह कोई शौर शौत तरीका नहीं है राइट ते जिस क्रीनिग हो रहे है कि इसका है यह रहा ऐसे हम तोटिक है मतलब एक से चवदो दिन का टाइम लगी गा इसको अपना शिम्टम दिखाने में उसके बीच में और को इनसान ट्रवल कर रहा है तो अपने टच पॉइंट मतलब इंफेक्शन पॉइंट कर रहे हैं जो भी से इंटराट कर उसको इंफेक्शन तो हो रहा है लेकिन वो जो आपने पिछले वीडियो में भी देखा हो मेरे ऐसा गंड टाइप का नहीं तो ज़रूरी नहीं कि उसमें दिखे मेरे कहने का मतलब आप यह नहीं बूल सकते कि एक दम पर्फेक्ट तरीका इससे आप एकदम फ्लॉलेस है नहीं फ्लॉट है इसमें कोई बात नहीं जैसे मैंने आप कुछ वक्त भी बोला था जो राजिस्थान में टोरेस्ट है राजिस्थान में जो इटली के टोरेस्ट है जब पहली बार पानकोन पर शॉटरा गया था तब देखा गया था कि नेगेटिव आया था नेगिटिव लेकिन दूसरी बार यह हुआ कि जब दूसरी बार इनका सैंपल देखा के तो पॉजर्टिव आए गया था आगया था और तब है देरे-देरे ग्राजुले डिटोटरी और अभी त प्रजिगों के फ्लाइट मिल जाएंगी और इसके अलावा हमारे हाँ से इंडिया से जो लोग साउथ कोरिया जाते हैं तो वह तो मतलब होल्ट लेते हुए जाते हैं शैंगाई बिजिंग तो बहुत कॉमन है और तो यह बहुत ज्यादा कॉमन है तो ना इसलिए यह आज के है जा इच ओव उस नेटस अलो उसमाल पूरी दुनिया क्नेक्ट हो चुकई है तो लुस्पन पर क्वाशंग्टन में बहुता है यहां तो यहां पर कि मरने को बताब ता करो न हैं यह स्टेटमेंट मैं आपको पहले ही बोला था और इसी के चलते युनाइटेट स्टेट्स में यह बात बोली जा रही है कि हुनोज अगर ऐसा होगा तो शायद केसे बहुत जादा हो जाएंगे रैट गौर्मेंट को कि मेरे हिसाब से किसी के लिए रेडी रहना चाहिए बैं बैंगलोर का वेदर सुपब है लोगों को बैंगलोर से प्यार बैंगलोर के कारण तो यही चीज ना वाइरस के बैंगलोर के लिए काफी क्रिटिकल रहेंगे अभी तक तो मेरे हिसाब से सरकार ने जिस कंपनी का वो लड़का था उनको अलर्ट दे दिया होगा कि ऐसा ऐसा है अब यह जो बालक है जो लड़का है तो आपने दोस्तों से मिला होगा कलीक से मिला होगा जब गया सभी जग लड़का तो यह राइट दूसरी बार हमारे हां के वास्पिटल्स को रेडी रहना पड़ेगा लोकॉल होस्पिटल्स को क्योंकि यह ऐसा ना हो जाए कि एकदम से केस बढ़ जाए और एकदम से हाई इंफ्लक्स ऑफ पेशेंट्स हो और हमारे यहां पर हॉस्पिटल से रे लोगों के लिए हमारे देश में भी एक डॉक्टर है तो इसका मतला बहुत ही खराब सिस्तिती है बूसरी चीज आप यह भी समझें और क्या कारण हो सकते हैं कि हमारे देश में ऐसा बोल रहे है कि बहुत सड़न आपको एकदम एबरेशन नौन बहुत इस नंबर बढ़ते देखे एक तो यह भी है कि हमारे कंट्री बहुत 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 ज्यादा अबादी है तो सभी लोगों को इसलिए भार बोला चाह रहा है कि हाईजीन पर्सनल हाईजीन में रखें खुब अच्चे से हाथ वगर दिन में तीन बार चार बार लिव कॉम वाटर पी हैं इसके अगर कोई आपके पास forwarded message आया है आज के ताइम पे लिए 62 से जादा countries और उसके बाद मैंने आपको अल्रीडी बिता दिया नब्बे हजार लोग अनफॉर्टले एफेक्टेड हैं तीन हजार से जादा लोग की मृत्य हो चुकी है तो हमको इतना sensitive ज़रूर होना जी कि हम किसी message को अगर कोरोना का forward करें तो हम पूरा full 100% sure short हो उसके बारे में एक संग मतलब एक लास्ट छीज आपको बता हैं कितने अगोशत मामले हैं कितने अगोशत मामले मतलब आपके इसाफसे सर कितने शलोग हैं को ञप यह उन्हों को रहिए उसी लिए गर इस ही सो नी कर दिये तो इसलोग इसरी फिर डू्री अफिड को पहिज समय कर दीन इस को रेले बता रहा हूं पूरे दुनिया में कोई भी नहीं बता सकता आज के टाइम पे नो वान है और आपको बात रहे हैं तो इतने किट्स हमारे पास अभी तो है नहीं और दूसरी चीज यह है कि इसके सिम्टम मैंने एक वर्ड जो आपको बोला है एसिम्टोटिक एसिम्टोटिक यह वर्ड आप काफी बार देखेंगे पहली चीज ना किट का वाइलेबल ना होना और जो किट अवाइलेबल जो एर पूड़ आप चेक कर रहें इस ता से वह गन वाला गन मतला वुचे टेंपरिचर गन जो है वह इतना फूल प्रूफ नहीं है और तीसरी चीज मैंने आपको जो बोला जरूरी नहीं कि यह अपना सिम्टम दिखा है मैं आपको एक्जांपल भी देता हूं चाइना में क्या हुआ था एक लेडी थी और इन लेडी को वैसे तो आफकास पता नहीं था और इन लेडी के चलते फिर एक जर्मन महिला थी थे उनमें त्रांस्वर हुआ था क्रोनावािर्स और बाद में देखा गया था कि उनसे उन महिला डूरो गया था क्योंकि वो सांत में था उनके इसी तरह से अब यज लेडी भाइद होए वहान कि फिर तो और। इनके 5 रिलेटिव जो की आइनांग के थे Nit और इन में से अभी देखा गए कि जो पाँच के पाँच कोरोना के लिए पॉस्टिव हो गए और जो उतके दो रिलेटिव्स है वो सीडियस कंडिशन में है अभी तो अभी वो देखना पड़ेगा यार वो चीज अच्छा आपको मैं एक बात ज़रू बदायता हूं कि रिसर तो जब ठीक होने के बाद ये प्रेजन अफ्टर सिंटम डिसपीर्स तो इस इंटम मैं करोना का जब गाय को जाता है उसके बाद अगर वाइरस प्रेजन है तो वाइरस कोरोना कॉस कर सकता हैं कि नी आजो बाझो के लोगों में या भी किसी को नहीं पता है यह नेसरी नहीं है आप देखियों कि आप मेट्रोपोलिटन सिटीज में होंगे तो आपकी कंपरीज में यह बात हो रही है कि वर्क फॉर्म हम देना चाहिए देना होगा आपके आप यह पी क्लाउस आए होंगे अभी आफिस में के नहीं जितना कम से कम सकता ट्रैवल करो अन्ने यह लाइन इसले मैंने लिखा है क्योंकि 62 से ज्यादा कंट्रीज है लेकिन फिर भी आपको एक बात बोलूँगा कि इसमें 98.5% केसेज जो है वो चार कंट्रीज और एक डामेंड प्रिंसेज और जपैन को भी अगर आप एड़ कर देंगे तो 99% से ज्यादा केसेज इन पा कुछ ही केसे देखने को मिले हैं और 8 के आसबास कंट्रीज आज के टाइम पर जाम में वीडियो बना रहा हूं आज के टाइम पर आट कंट्रीज के आसबस ऐसे हैं जा पिछले दो हफते में कोई इनक्रिमेंट नहीं हुए तो उमीद कर रहा हूं कि आपको टॉपिक समझ म निकाल के रखा था और मैंने आपको बताया था कि आप परसनल हाइजीन मेंटेन रखना तेंपरिचर का ध्यान रखना हाथ वगर्दो के रखेगा अच्छे से साफ सुतरी रहेगा वो टिशूज यूज कीजेगा वंस्यूर डन त्रो कर दीजियो सीज को डिस्पोस अफ कर द लिए इसका पीडिफ लेक्शर आपको यहां पर छाएगा टेलीग्राम में आप जाके लिखेंगे सुरफ सुरफ ईफिशल तो वहां पर आप जाएंगे वहां पर पर देख चुके हैं उसका बोडुकि तो मैं सुरफ था जबताब आपका ऑन्सुन के बारे में कोई भी ची लेकिन आपको कुछ उपीनियन होगा आप भी कुछ शेर करना चाहते होंगे इतनी बड़ी चीज है जो पुरी दुनिया में फैले हुए पागवान करे जल्दे जल्दे ठीक हो जाए एक पूरा पैनिक जो पूरी दुनिया में फैला हो एक खतम हो जाए इसके अलावा गर पूल पूल आइटल लिखेगा ताक किसी और की फिलिंग्स को हर्टना राइट मिलते नेक्स क्लास में पावे अरुड़े टेक्ट